नमस्कार दोस्तों अभी आपने इसके जश्ट पहले देखा होगा पीवियर इश्टडी लहाबाद चैनल पर एक दूसरा पर्मिय जो कि क्या था कि यदि किसी चतुरभुज के बिकरड़ सम्दुभाजित करते हैं यदि किसी चतुरभुज के बिकरड़ आपस में क्या करते हैं एक दूसरे को सम्दुभाजित करते हैं तो वो चतुरभुज समानतर चतुरभुज होता है इसी को सिद्ध किया ना अगर किसी चतुरभुज के बिकरड़ सम्दुभाजित करते हैं एक दूसरे को तो देखिए दिया है क्या क्या दिया है दिया है समांतर चत्रवूज के बिकर्ड AC और BD बिंदू O पर पर तिछेदित करते हैं यह हमें दिया गया है क्योंकि यही तो सिद्ध करना है ना ठीक है लिखिए इसको यह दिया है सिद्ध क्या करना है देखो हमें ये सिद्ध करना है कि OA यहाँ पर लिखिये सिद्ध करना है सिद्ध करना है OA equal OC वही जो अभी आप इसके पहले किये हैं उसी से related है और OB equal OD ये क्या करना है, सिद्ध करना है ठीक, इतना हो गया, नोट करिए आगे क्या करेंगे आगे हम लोग करेंगे उपत्ती उपत्ती मतलब वही जो अभी आप लोगों ने देखा था पीछे, वैसे ही कुछ करेंगे तिर्भूज A, O, D तथा COB में तिर्भूज A, O, D तथा COB में उपत्ती के लिए आप इसी मिटाना पड़ेगा ठीक ना, लिखिए उपत्ती आप थोड़ा वीडियो को रोंक करके इसको नोट करिए जल्दी से हो गया, वीडियो को थोड़ा पीछे कर लीजिए बैक कर लीजिए दो बार क्लिक करके जिससे आप जो मिटा दिये उसको भी देख सकिए ठीक है, हमने क्या लिखा हमने लिखा था सीध करना है OA equal OC और OB equal OD हो गया, चलिए, अब उपत्ती लिखते हैं देखे जो चीजे हम मिटा देते हैं उसको आप पीछे करके वीडियो को लिख लिया करिए या फिर वीडियो को स्क्रीन पे टच करके रोंक भी सकते हैं आप रोंक करके लिख लिया करिए और कहीं जाता नहीं आप ये मत सोचा करिए कि हम मिटा दिये तो खतम हो गया हो वीडियो को पीछे करोगे फिर दिखेगा offline class नहीं, online है, सब digital जवाना है, है ना चलिए, अब आगे क्या करेंगे उपत्री लिखिए तिर भूज एक मिनट इसको मैं लगा लेता हूँ थोड़ा से रुक ना यह गिर जाता है बड़ी मुसिबत तो यह है अब ठीक है नहीं गिरेगा लिखिए तिर भूज A O D A O D और किसमें? C O B में A O D और C O B में क्या है इसमें? A O D और C O B में यह तिर भूज यह बुरा और यह तिर भूज जिता मैं घेर रहा हूं इन दोरों में क्या होने वाला है? लिखिए कौण D A O D A O D A O का तात्य पर है D A O मतलब इसी की बात हो रही यानि कि A पर जो कौण बन रहा है किस पर? A पर मतलब यह कौण ठीक और कौन है? इसमें का कौन होगा? C वाला बराबर होगा क्योंकि यह कांतर कौण है लिखिए B C D क्या? कौण B C D B C D का मतलब जान रहे हो क्या? B C D का मतलब यह हुआ यह हो है न? ठीक है? यार B C D नहीं होगा लेकिन यहाँ पर तो कुछ गड़बर लग रहा है मुझे B C O B C O हाँ आप सही है B C O यह यानि कि यह कौण यह दोनों बराबर है क्यों बराबर है? क्योंकि यह एक आंतर कौण है है न? लिखिए आगे लिखिए एक आंतर अंता कौण ब्रेकर्ट में लिखिए एक आंतर अंता कौण और हाँ एक खास बात और है यहां पर एक घटना यह भी दिख रहे है आपको कि दो भुज़ा ए समांतर है आपस में कौन कौन सी समांतर कौन कौन सी है A.D. समांतर B.C A.D. C बताओ इस समांतर है कि नहीं ऐसे तो है न समांतर का मतलब क्या होता कभी एक दूसरे को काटे ना चाहा जित्ती दूर चली जाए इंडिया के दिल्ली से ले करके बनारस तक चली आ लेकिन काटे ना आपस में मतलब सीधा फीधा जायरेल की पट्री जासे यह कभी ऐसे ना करें तो यह क्या है यहापर लिखो AD, Samantar, BC यह सारी रसमें हमने पूरा कर दिया ठीक अब आगे क्या करेंगे नोट करते जाए इसको 3-4 बार देखो गे तो कुछ पले पड़ेगा नहीं पले पड़ना ना ऐसे याद कर लो रट लो ऐसे पेपर में जाना ना जब सीधा करने को आएगा ना ऐसे कुछ आम घास कर के नीचे उपर लाइश्ट में सीध्य कर देना बस कुछ नो कुछ मिलेगा लेकिन खाली पेज मत छोड़ना हां बहुत बड़ी ट्रिक बता रहा हूं किसी से बताना मत खाली पेज कापी छोड़ों कि तो कुछ ना मिलेगा अगर कुछ किये रहोगे तो उमीद रहेगी ले इसके BC के AD समांतर है BC समांतर तो ही बराबर भी है AD समांतर है BC क्यों बराबर है क्योंकि इसमें और भी एक रस्म पूरा करना है यह समांतर चतुरबुज की सम्मुक बुजाएं समांतर चतुर्भूज की सम्मुख भूजाएं बराबर भी होती है लिखिए यहाँ पर लिखिए समांतर यह चतुर्भूज की प्रोपर्डी से मिला है हमने पहले पढ़ा दिया चतुर्भूज की बारे में समांतर चतुरभूज की सम्मुख भूजा बराबर होती है समांतर चतुरभूज की सम्मुख भूजा क्या है सम्मुख भूजा इसको लिख लिजिएगा समांतर चतुरभूज की सम्मुख भूजा इसलिए बराबर है हम जा कहा रहे हमें कुछ सिद्र करके दिखाना इसलिए इसलिए सब कर रहे है इसमें और भी एक खासियत है वो क्या है कोण ADO कोण CBO के बराबर है एक आंतर कोण है कौण कौण अब देखना ADO ADO का मतलब है यह आला कौण किसके बराबर है CBO CBO का मतलब है यह आला कौण बात समझ में आई न यह आपस में क्या है यह दोनों एक आंतर कोण है एक आंतर अंतर कोण है तो इनको लिख लिजिए कोण ADO equal code CBO क्यों बराबर है यहाँ पर लिखो एक आंतर अंतर कोण है अगर अभी तक बच्पन से कोण और तिर्भूच के बारे में नहीं पढ़ाया ना तो यह उपर से उड़ जाएगा एक को पल ले ना पढ़ेगा इतना लिख लिए ना आप देखिए हम वहां पहुंच चुक समरूपता उनको मिल गया होका बहुत कुछ अब यहाँ पर तिर्भूच AOD और तिर्भूच COV या BOC सरवांगसम हो गए क्यों हो गये सरवांगसम क्योंकि यहाँ पर देखिए बुजाएं बराबर है यह कोंड भी बराबर है और हे वी कोंड बराबर है दो कोंड एक कौन बराबर होता है सरबांगसम होता है पढ़ा है ना इसको तो लिख लिजिए तिर्भूज आता हा तिर्भूज कौन कौन AOD AOD सरबांगसम है COBK AOD COBK क्या हो गया सरबांगसम हो गया और जब सरबांगसम हो गया तो क्या होगा क्या होगा भाई जब तिरबुज सर्बांग सम हो गया तब क्या होगा चत्रबुज के विकरन परसपर सम्दुभाजित करते हैं कह रहा है न और आपने ये भी सिद्ध करा है कि समांतर चत्रबुज के विकरन परसपर क्या करते हैं सम्दुभाजित करते हैं आत रहा है A O बराबर O C और फिर कामा लगा करके लिख लो O D बराबर O B इति सिध्धम संस्कृत में लिखते हैं अच्छा लगता है एरा देखे होगे आप लिखा रहता है या फिर हैंस प्रूब्ड लिख दीजिए अंग्रेजी के जबाने में नहीं तो लिख दीजिए इति सिध्धम मतलब आता है सिध्ध हुआ निचे कामन लगा देजिएगा लब कामा तो ये एक पर्मिय सिध्ध होगा ये आपकी इसकी अगली पर्मिय हम आपको दिखाएंगे अगली कलास में तो उसको भी देखना उसकी लिंक हो सकता है आपको इस वीडियो के डिस्क्रेप्शन में मिल जाएगी और उस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन अवस्यान करिएगा जिससे आपको अपडेट मिल सकी तो कर लीजिएगा पेपर बहुत कम दिन बचाए अगली कलास में हम लोग ये पर्मिय सिध्ध करेंगे कौन सा एक चतुरबूच समांदर होता है एक क्वाड और कौन भी कौन डी के बराबर होता है तो ये चतुरबूच समांतर होता है ये सिध्ध करके दिखाना है इसको हम देखेंगे अगले भाग में अगला भाग जरूर देखिएगा अगर आपको कोई परकार की साहता चाहिए या फिर वाट्स अप पर सारी कलास चाहते हैं तो है है ना दस दिन का टाइम बचा है लगबग में आप दस दिन के अंदर सब कुछ रिविजन कर सकते हैं तो इक अठा आपको इस पेसल जो भी महत्तोपुल वीडियो है भेज दिये जाएंगे बाकी कोर्स तो खतम करने का टाइम है नहीं फिलाल कोर्स तो आपका खतम हो गय सब्सक्राइगे जो पूराने स्टुडेंट है वो देख चुके हैं कोर्स आपका पूरा हो चुका है ठीक ना तो चलिए अगला भाग देखिएगा लिंक इसके डिस्क्रेप्शन में मिल जाएगी सुक्रिया